हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे यूट्यूब चैनल पढ़ाई विद पीके में। दोस्तों, आज हम ज्ञान सेतु के सुबोध कार्य पुस्तिका के गणित खंड पे चर्चा करेंगे। इन पे पहले भी मैं वीडियो बना चुका हूं। यदि आपने उन वीडियोज़ को नहीं देखा है तो इस वीडियो को देखने के बाद हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर आप उन वीडियोज़ को देख के अपनी कार्य पुस्तिका को अच्छे से भर लें। और वीडियो शुरू करने से पहले यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं या फिर यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी नीचे वीडियो के नीचे लिखा सब्सक्राइब बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो आज का वीडियो जो हमारा है वो आपका अभ्यास कार्य पत्र अड़तीस, और यह पेज नंबर के बारे में पूछें तो यह आपका पेज नंबर 46 46 है। तो चलिए इनके सभी प्रश्नों को एक एक करके अच्छे से देखते हैं और उन्हें हल करने की कोशिश करते हैं। तो पहला सवाल दिया गया है, त्रिभुजों की भुजाओं के आधार पर नामकरण कीजिए। देखिए आपको यहाँ पे तीन त्रिभुज दिए गए हैं। आपको बोला है कि इनके नामकरण कीजिए भुजाओं के आधार पर। आपको पता है त्रिभुज की भुजाओं के आधार पर तीन त्रिभुज होते हैं, समबाहु त्रिभुज, विषमबाहु त्रिभुज और समद्विबाहु त्रिभुज। समबाहु त्रिभुज जिनकी सभी भुजाएं समान हो, विषमबाहु त्रिभुज जिनकी किसी कोई भी भुजा समान ना हो, और समद्विबाहु त्रिभुज जिनकी दो भुजाएं समान हो। तो चलिए इनको सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। आप जब पहले फिगर को देखें तो आपको पहला फिगर दिख रहा होगा कि इसमें आपको दो भुजा तीन सेंटीमीटर तीन सेंटीमीटर बराबर लंबाई के दिख रहे हैं। तो क्या होगा, तो ये होगा समद्विबाहु त्रिभुज। यहाँ पे हमें लिखने हैं समद्विबाहु त्रिभुज, समद्विबाहु त्रिभुज। तो ये आपका पहला का आंसर हो गया। क्या आंसर हो गया कि समद्विबाहु त्रिभुज होगा इसका आंसर। तो आपको यहाँ से भी लिखने थे समद्विबाहु त्रिभुज, तो आपने इन्हें समझ यहाँ पे लिख लिया होगा। चलिए अगला देखते हैं। अगले में आप देख सकते हैं कि तीन है या छः है या तीन दशमलव पाँच है, मतलब इसमें कोई भी भुजा समान नहीं है, तो ये आपके हो जाएंगे विषमबाहु त्रिभुज, विषम बाहु त्रिभुज। तो ये आपके समबाहु त्रिभुज हो गए और ये आपके हो गए विषमबाहु त्रिभुज। तो चलिए इसे भी छोटा कर लिया जाए ताकि आप इन्हें भी अच्छे से देख सकें। तो ये आपके हो गए विषमबाहु त्रिभुज। तो चलिए अब देखते हैं अगले को। अगला देख सकते हैं आप, इसका इधर भी तीन है, इधर भी तीन है, इधर भी तीन है, मतलब तीनों भुजा बराबर हैं। तो आपके क्या हो गए, तो यह आपके हो गए समबाहु त्रिभुज। तो यहाँ पे लिखेंगे समबाहु त्रिभुज। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे कि आपका जो पहला वीडियो था वो पहला वीडियो आपका यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है। तो पहले वीडियो का पहला आंसर कंप्लीट हो चुका है। चलिए दूसरा देखते हैं। दूसरे सवाल में पूछा गया है आपसे कि एक सम विषमबाहु समकोण त्रिभुज बनाइए जिसकी एक भुजा तीन सेंटीमीटर है। देखिए क्या करेंगे, इनमें आपको कुछ नहीं करना है, सिर्फ आपको एक तीन सेंटीमीटर का लाइन ले लेना है स्केल से नाप के, मान लिया कि तीन सेंटीमीटर है, ठीक। और आपको दो लाइन इधर इधर से मिला देने हैं, एक इधर से खींच के इसमें मिला देने हैं।
तो यही आपके इसके क्या हो जाएंगे, तो यही आपके इसके आंसर हो जाएंगे। इस तरह से आपको खींच के यहाँ पे मिला देने हैं जो कि इन दोनों से मिला हुआ हो। तो इस तरह से देख सकते हैं कि आपका तीनों में से कोई भी भुजा समान नहीं है, तो ये आपका विषमबाहु त्रिभुज हो गया। और आपको एक लाइन के नीचे तीन सेंटीमीटर लिख देना है। तो चलिए देखते हैं अगले सवाल को। अगला दिया गया है एक विषमबाहु त्रिभुज की रचना कीजिए जिसका एक कोण 120 डिग्री हो। तो 120 डिग्री कोण बनाने के लिए मैंने आपको सिखा दिया है, नहीं तो आप इसे चांद की मदद से भी नाप के बना सकते हैं। तो चलिए मैं इसे इसी तरह से बनाता हूँ। तो ये मेरा 120 डिग्री का क्या है, 120 डिग्री का कोण है और हमें विषमबाहु बोला गया है, मतलब कि तीनों में से कोई भी भुजा बराबर नहीं होनी चाहिए। देख सकते हैं कि मेरे तीनों में से कोई भी भुजा बराबर नहीं है, तो यह हमारी हो गई विषमबाहु त्रिभुज। इसी तरह से आपको बनाने हैं। अगला दिया है कि ऋजु कोण किसे कहते हैं। ऋजु कोण किसे कहते हैं, जिस कोण का मान 180 डिग्री होता है उसे ऋजु कोण कहते हैं। तो लिखेंगे जिस, देख सकते हैं कि यहाँ पे हमें कोण नहीं दिए गए, इसलिए हमें कोण को कहीं से लाने पड़ेंगे। तो कोण हम इसे यहाँ से ले लेते हैं। तो जिस कोण का मान 180 डिग्री हो, देखिए डिग्री का साइन यहाँ पे नहीं दिए हैं तो आप एक डिग्री दे दीजिएगा, 180 डिग्री हो उसे ऋजु कोण कहते हैं। ऋजु कोण, उसे ऋजु कोण कहते हैं। ऋजु कोण यहाँ पे नहीं दिख रहे हैं, आप इन्हें ऋजु कोण को अच्छे से लिख लीजिए। तो लिखिएगा डायरेक्ट उन्हें ऋजु कोण कहते हैं। तो मैंने उसे तक लिख दिया, आप उसके आगे लिखिएगा। अधिक कोण किसे कहते हैं, तो जिस कोण की, जिस कोण का मान 90 डिग्री से अधिक, तो जिस कोण का मान 90 डिग्री से अधिक हो उसे क्या कहेंगे, अधिक कोण कहेंगे। तो आप देख सकते हैं कि मैंने यहाँ पे आपके दोनों सवाल के जवाब दे दिए हैं। अब चलिए अगला सवाल दिया गया है। अगला दिया गया है बिना मापे एक विषमबाहु अधिक कोण बनाइए तथा उसके कोणों को माप के लिखिए। चलिए मैं बना देता हूँ। देख सकते हैं कि यह हमारा एक अधिक कोण विषमबाहु त्रिभुज, इसमें कि ये कोण अधिक कोण है। तो आपको इसके सभी कोण को माप के लिखने हैं यहाँ पे। तो आप इसी तरह से बनाने के बाद चांद से माप के आप इनके कोण लिख लीजिएगा। चलिए हमारा जो अंतिम सवाल है वह इस प्रकार है कि नीचे बने त्रिभुजों को दो प्रकार से नामकरण कीजिए। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे नब्बे डिग्री बन रहा है, तो क्या हो गए समकोण। ये पाँच सेंटीमीटर पाँच सेंटीमीटर समद्विबाहु त्रिभुज, मतलब कि समद्विबाहु और समकोण दो त्रिभुज हैं। तो पहले में लिखेंगे समद्विबाहु बाहु, समद्विबाहु और समकोण। तो इस तरह से आप देख सकते हैं कि ये आपका आंसर हो गया समद्विबाहु और समकोण। चलिए अगला देखते हैं। अगला आप इसे देख सकते हैं, इनमें आप देखिए कि ये दस, दस है, आठ है, सात है और नब्बे से बड़ा है, तो क्या हो गया? विषम बाहु अधिक कोण। तो आपको क्या लिखने हैं? लिखने हैं विषम बाहु अधिक कोण। तो देख सकते हैं कि इस तरह से आज का हमारा पेज नंबर जो यहाँ पे था आपका छियालीस वह समाप्त होता है। तो अगले वीडियो में मिलेंगे पेज नंबर सैंतालीस, अड़तालीस और उसके बाद के पेजेस के साथ। तो चलिए आज का वीडियो यहीं पे समाप्त करते हैं। लेकिन वीडियो समाप्त करने से पहले एक बार फिर से यदि आप लोग हमारे चैनल पे नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ प्लीज़ एंड प्लीज़ अभी तुरंत वीडियो के नीचे जाके चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें तथा इसे अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें। तो चलिए मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।